नमस्कार दोस्तों, हमारे इस नए वीडियो में आपका एक बार फिर से स्वागत है। इस वीडियो में दसवीं पास कैंडिडेट्स के लिए एक गुड न्यूज़ है। MTS पदों के लिए आवेदन मांगे गए हैं और दिल्ली यूनिवर्सिटी द्वारा ये आवेदन मांगे गए हैं। डिटेल में मैं आपको बताऊं उससे पहले जो दोस्त हमारे इस चैनल से जो नए जुड़े हैं उनसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें और बेल आइकन को दबा लें ताकि जब भी हम कोई नया वीडियो अपलोड करें तो आपको नोटिफिकेशन मिले। तो चलिए स्टार्ट करते हैं डिटेल से इन पदों के लिए कि क्या-क्या जो है ना इसमें शिक्षा का स्तर रखा गया है और पेमेंट कितनी होगी और पद कितने हैं। तो ये एडवर्टाइजमेंट मैंने आपके सामने रख दी है दोस्तों, आप देख सकते हैं। Gargi college university of Delhi ने जो है ना इन पदों के लिए आवेदन मांगे हैं। पद कौन-कौन से हैं वो हम आपको बता देता हूँ। MTS library, MTS laboratory और MTS सिक्योरिटी के पद हैं। जो कुल पद हैं वो MTS लाइब्रेरी के दो हैं, MTS लेबोरेटरी के सात हैं और MTS सिक्योरिटी के दो पद हैं। इनमें जो आपका पे स्केल रहेगा वो पंद्रह हज़ार सत्तर रुपये पर मंथ रहेगा और ये कॉन्ट्रैक्ट बेस पे है दोस्तों, परमानेंट नहीं है, कॉन्ट्रैक्ट बेस पे है। और इस आवेदन से पंद्रह दिनों के अंदर अंदर आपको जो है ना अपना आवेदन इसके लिए भेजना है। इसमें जो बात करें योग्यता की तो MTS लाइब्रेरी के लिए आपको जो है ना दसवीं पास होना चाहिए किसी भी एजुकेशन बोर्ड से, और साथ में आपको लाइब्रेरी साइंस, लाइब्रेरी या इंफॉर्मेटिक्स साइंस में जो ना आपके पास सर्टिफिकेट होना चाहिए। कंप्यूटर जो ना आपके पास इसमें ज़रूरी है, किसी भी संस्थान से आपने जो ना कोई भी कंप्यूटर डिप्लोमा किया हुआ होना चाहिए। MTS लेबोरेटरी के लिए जो है ना आपको टेंथ पास होना चाहिए साइंस के साथ, यानी कि साइंस तो दसवीं में मोस्टली होता ही है, तो इसके लिए आप योग्य हो जाएंगे। MTS सिक्योरिटी के लिए आपको सिर्फ और सिर्फ टेंथ पास होना ज़रूरी है। तो दोस्तों ये थी कुछ इस भर्ती से संबंधित जानकारी। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।